आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फ़ोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो दोस्तों, प्रश्न हमारा है कि लोहे की घन की आमने और सामने वाली सतहें भाप जो कि 100 डिग्री सेल्सियस पे होता है तथा पिघलते बर्फ जो कि 0 डिग्री सेल्सियस में रखी हुई हैं। यदि कह रहा है घन के अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल चार सेंटीमीटर स्क्वायर हो और लोहे की ऊष्मा चालकता जो है जीरो दशमलव दो CGSमात्रक हो तो 300 सेकंड में कितनी बर्फ पिघल जाएगी वो हमें बताना है, जबकि बर्फ की गुप्त गुप्त ऊष्मा जो है 80 कैलोरी पर ग्राम हमें दिया हुआ है। ठीक है, मैंने मान लिया हमारा घन है, ठीक है, इसकी ये वाली सतह, दो सतह आमने सामने वाली, तो एक सतह मैं ये ले ले रहा हूँ, ठीक, और दूसरी सतह ये है, ठीक, ये दोनों आमने सामने की सतह है। ये सतह किस पे है, हमारा कह रहा भाप पे है, ये सतह भाप में डाल दिया गया यानी कि 100 डिग्री सेल्सियस पे है, ठीक है, और दूसरी वाली सतह जो है बर्फ में डाल दी गई है, ये आपकी बर्फ में, तो मैंने मान लिया ये आपका बर्फ है, ठीक है, इस तरह से यहाँ पे बर्फ में डाल दिया गया है, तो क्या होगा, बर्फ पिघलेगी, यहाँ पे बर्फ है, ये आपका बर्फ में डाल दिया गया है, इसका ताप हमें जीरो डिग्री सेल्सियस होता है, पता है, ठीक है। अब इसमें कह रहा है इसका जो क्षेत्रफल है ए जो है, ये दिया हुआ हमें चार सेंटीमीटर स्क्वायर, ये बराबर है चार सेंटीमीटर स्क्वायर, और इसकी जो ऊष्मा चालकता है के जो है, के बराबर कितना है जीरो दशमलव दो CGSमात्रक, यानी कि CGS में लिखें तो कैलोरी पर सेकेंड, ठीक है, degree Celsius metre, degree Celsius centimetre, ये इसका मात्रक होगा। और कह रहा है टी बराबर हमारा 300 सेकंड, समय दिया है 300 सेकंड में कितनी बर्फ पिघल जाएगी, मतलब हमें मात्रा द्रव्यमान पूछ रहा है। अगर बर्फ की जो हमारी विशिष्ट ऊष्मा, सॉरी गुप्त ऊष्मा आइस की, ये कितना दिया हुआ है 80 कैलोरी पर ग्राम दिया हुआ हो, ठीक है, ये इतना मात्रा कितना चीजें हमें दी हुई है। तो यहाँ पे हम देख रहे हैं भाप जो हमारा 100 डिग्री सेल्सियस पे है और ये यहाँ पे, यहाँ पे ये भाप है, ठीक है, इसमें ये वाली सतह जो है भाप में रखी गई है। तो भाप में रखी गई है तो क्या होगा, यहाँ से हम जानते हैं कि हमारा ऊष्मा का स्थानांतरण होगा, कहाँ से होगा, उच्च ताप से निम्न ताप की ओर। तो ऊष्मा यहाँ से निकलेगी और यहाँ से ऐसे क्यू और यहाँ से ऐसे बाहर निकलेगी, जिसकी वजह से क्या होगा, ऊष्मा की वजह से यहाँ से जब इस, इस सतह से इस सतह पे ऊष्मा का स्थानांतरण होगा तो ऊष्मा क्या करेगी, इस बर्फ को पिघलाएगी। तो यहाँ से बर्फ कितनी पिघलेगी वही हमें बताना है। तो ऊष्मा जितनी देगी, मतलब दी गई ऊष्मा बराबर ली गई ऊष्मा, दे कौन रहा भाप और ले कौन रहा बर्फ, ठीक है। तो यहाँ से हम लोग ऊष्मा स्थानांतरण इस्तेमाल करेंगे कि ऊष्मा का स्थानांतरण हो रहा है। मैंने मान लिया कि एम ग्राम जो है ऊष्मा पिघल गई, सॉरी बर्फ पिघल गई, तो क्या होगा, उस दी गई ऊष्मा बराबर क्या होगा, ये ऊष्मा दे रहा है क्यू, क्यू बराबर क्या हो गया यहाँ से के ए ताप में अंतर कहाँ से हो रहा है? थीटा वन यानी कि टी ए या T one minus T two लिख दीजिए, ठीक है? या आप इसको लिख सकते हैं T one minus T two, हो जाएगा T one minus T two मतलब भाप का माइनस बर्फ़ का, यही उन दोनों के अंतर की वजह से ऊष्मा का प्रवाह हो रहा है, बटे एल इंटू टी, ठीक है। एल क्या होगा? इसकी मोटाई कितना मोटा है, क्योंकि हम देख रहे हैं यहाँ पे क्षेत्रफल दिया है चार सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है। तो हमें पता है कि क्षेत्रफल क्या होता है, हमारा अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल घन का क्या होगा, ये अगर भुजा मैं ए मान लूं तो ए स्क्वायर बराबर चार सेंटीमीटर स्क्वायर दिया है, तो इसकी भुजा कितनी हो जाएगी, दो सेंटीमीटर। तो ये आपका एल जो है या भुजा की लंबाई हो जाएगी या इसकी मोटाई हो जाएगी ए। अगर मान लें यहाँ से यहाँ तक ये आपका, क्योंकि घन है तो सारी भुजाएं बराबर होंगी, ये बराबर किसके होगा हमारा, अब जो बर्फ है जीरो डिग्री सेल्सियस पे है तो जीरो डिग्री हमारा किसमें बदलेगा, ये पानी में बदलेगा, मतलब किस वजह से, गुप्त ऊष्मा, क्योंकि गुप्त ऊष्मा से ये केवल अपना अवस्था परिवर्तन कर रहा है, इसके ताप में कोई परिवर्तन नहीं होगा। तो बर्फ से ये पानी में जाएगा तो यहाँ से हो जाएगा आपका ज़ीरो एम इंटू एल, ठीक है, ये हो जाएगा एम गुणे एल, ठीक है, तो आ जाएगा। तो यहाँ पे मान रखते हैं, के का मान हमें दिया जीरो दशमलव दो, ए का मान है चार, थीटा वन आपका सौ माइनस शून्य गुणे सौ हमें दिया है, सॉरी टी है समय दिया है सौ, तीन सौ सेकंड, एल हमें दो सेंटीमीटर आ जाएगा, एम प्राप्त करना है, एल हमारा एस सी है। बस इसी को आपको हल करना है। यहाँ पे मैं अगर जीरो दशमलव हटाऊं तो यहाँ पे आप दस लिख सकते हैं, दो से दो काट दीजिए, एक शून्य से एक शून्य काट दीजिए, यहाँ पे क्या आएगा चार तीन बारह, कितना आ जाएगा आपका बारह गुणे दो शून्य एक शून्य तीन, यानी कि दस की घात तीन आ जाएगा, बराबर एम गुणे अस्सी आ जाएगा। तो यहाँ से एम बराबर कितना आ जाएगा देखिए आपका बारह हजार बटे अस्सी, एक शून्य से एक शून्य काट दिए, चार दूनी आठ, चार तिहाई बारह, यानी कि तीन सौ बटा दो आ जाएगा, तीन सौ बटा दो यानी कि डेढ़ सौ। तो कितना द्रव्यमान, कितना बर्फ पिघल जाएगी आपका, यहाँ से आ गया हमारा कि डेढ़ सौ ग्राम जो है बर्फ यहाँ से पिघल जाएगी, यही हमसे पूछ रहा था। तो उत्तर आपका हो जाएगा कितना कि डेढ़ सौ ग्राम बर्फ पिघलेगी, ठीक है।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।